Hello students, welcome to VAYU LEARNING। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Aestivation के बारे में। तो Aestivation को समझने के लिए हम थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि फ्लावर में कितने पार्ट्स होते हैं, फिर उसके बाद हम बात करते हैं Aestivation क्या है। तो देखो, पार्ट्स ऑफ फ्लावर की बात करें तो एक फ्लावर के अंदर जो है वो चार वर्ल्स होते हैं। फ्लोरल वर्ल्स कितने होते हैं? फोर होते हैं। पहला वर्ल जो होता है उसको हम बोलते हैं Calyx, दूसरा जो होता है उसको हम बोलते हैं Corolla, तीसरा जो होता है एंड्रोशियम और चौथा जो होता है वो गाइनोशियम। बात करते हैं हम Calyx की। तो Calyx जो है वो क्या है? Calyx जो है वो आउटर मोस्ट वर्ल होता है, जिसको हमें क्या आते हैं? सेपल्स आते हैं। सेपल्स क्या होते हैं? हमने देखा है ग्रीन कलर के लीफ लाइक स्ट्रक्चर जो होते हैं फ्लावर में, पेटल्स के नीचे प्रेजेंट होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? सेपल्स बोलते हैं, ठीक है। और ये क्या काम करते हैं? फ्लावर को प्रोटेक्ट करते हैं। और जो Calyx होता है वो कैसा हो सकता है? फ्लावर में गैमोसेफेलस भी हो सकता है और पॉलीसेफेलस भी हो सकता है। गैमोसेफेलस मतलब कि जब सेपल्स जो होते हैं फ्यूज़ रहते हैं, यानी यूनाइटेड रहते हैं, जैसे कि हिबिस्कस है। हिबिस्कस के अंदर आप देखो तो यहाँ पर सेपल्स हमें एक दूसरे के साथ जो है वो यूनाइटेड दिखेंगे, फ्यूज़ दिखेंगे। लेकिन पॉलीसेफेलस जो है वो होता है जिसमें सेपल्स फ्री, जैसे रोज़, रोज़ में सेपल्स बिल्कुल अलग-अलग देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से Calyx में भी क्या है कि दो तरह के होंगे, गैमोसेफेलस भी होते हैं और पॉलीसेफेलस भी होते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं Corolla की। तो Corolla की बात करें तो Corolla जो है उसमें क्या आ जाते हैं? उसमें आ जाते हैं पेटल्स, जो कलरफुल हमें देखने को मिलते हैं, ब्राइटली कलर्ड होंगे, वाइट ब्लू कलर के जो है पेटल्स देखने को भी मिलते हैं, पिंक रेड देखे ही हैं, है ना। तो पेटल्स ब्राइटली कलर्ड होते हैं। पेटल्स का फंक्शन क्या होता है कि वो जो इंसेक्ट होते हैं उसको अट्रैक्ट करते हैं, जिससे पॉलिनेशन हो सके। अब पेटल्स जो हैं वो भी फ्यूज़ हो सकते हैं और वो भी फ्री हो सकते हैं। तो जो फ्यूज्ड फॉर्म में होते हैं उनको हम बोलते हैं गैमोपेटलस, और जो फ्री होते हैं पेटल्स जहाँ पे उसको हम बोलते हैं पॉलीपेटलस। शेप जो होती है वो वेरी करती है, किसी के अंदर ट्यूब शेप होते हैं, ट्यूबुलर होते हैं, किसी के अंदर जो है फनल शेप होते हैं, ओके, किसी के अंदर जो है वो बेल शेप होते हैं, व्हील शेप होते हैं। तो शेप जो होती है Corolla की वो वेरी करती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Aestivation क्या होता है। तो देखो Aestivation क्या होता है कि जो सेपल्स हैं, ठीक है, वो किस तरह से अरेंज हैं एक दूसरे के साथ फ्लोरल बड के ऊपर। ऐसे ही जो पेटल्स हैं वो एक दूसरे के साथ किस तरह से अरेंज है, एक दूसरे के ऊपर हैं, ओवरलैपिंग हो रही है या दूर दूर हैं या सिर्फ टच कर रहे हैं, ठीक है। इस तरह का जो अरेंजमेंट हमें देखने को मिलता है इसी को हम क्या बोलते हैं? Aestivation बोलते हैं, ठीक है, इसको हम Aestivation बोलते हैं। सेपल्स और पेटल्स का अरेंजमेंट है ये। अब यहाँ पर हम चार टाइप के Aestivation करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं velvet kind of aestivation. Velvet जो है इसमें एग्जांपल आता है किसका? कैलोट्रॉपिस का आता है। इसमें क्या होता है कि जैसे यहाँ हम देख रहे हैं, यहाँ पर जो है ये एक दूसरे को टच करेंगे, ठीक है, यानी जैसे पेटल्स हैं तो ये पेटल्स एक दूसरे को सिर्फ टच कर रहे हैं, ये एक दूसरे के ऊपर ओवरलैपिंग नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस तरह का Aestivation कहलाएगा वेलवेट काइंड ऑफ Aestivation, जहाँ पे सिर्फ जो है ये एक दूसरे को टच करेंगे, ओवरलैपिंग नहीं शो करते। नेक्स्ट आता है ट्विस्टेड। ट्विस्टेड में एग्जांपल है चाइना रोज, जिसको हम हिबिस्कस बोलते हैं, लेडी फिंगर आ गया और कॉटन आ गया। इनमें क्या होता है कि इनमें जो है यहाँ पर एक मार्जिन जो है, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो है यहाँ पर जैसे हम ये देख रहे हैं, ये एक दूसरे के ऊपर क्या करें, ओवरलैप करें, यानी एक साइड से जो है ये ओवरलैप करते जाएंगे। तो जब यहाँ पे ओवरलैप हुआ फिर ये वाला जो है वो इसके ऊपर ओवरलैप करेगा, फिर यहाँ पर ये ओवरलैप कर गया। तो इस तरह से एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में क्या हो रहा है, एक मार्जिन जो है वो दूसरे के ऊपर ओवरलैपिंग करता जा रहा है, ठीक है, बट एक डायरेक्शन है इसकी। तो इस तरह का Aestivation कहलाता है ट्विस्टेड Aestivation, ठीक है। नेक्स्ट हम बाकी दो जो Aestivation है उसके बारे में भी बात करते हैं। जो तीसरा टाइप है वो है इम्ब्रिकेट Aestivation. इम्ब्रिकेट में क्या होता है, इसमें पहले तो हम एग्जांपल देख लें, केजिया में होता है और गुलमोहर में होता है, ठीक है। इसमें होता क्या है कि कोई डायरेक्शन नहीं है ओवरलैपिंग की, यानी जो मार्जिन्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर रहे हैं विदाउट हैविंग एनी डायरेक्शन। जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ पर भी ओवरलैपिंग है, यहाँ पर भी ओवरलैपिंग, और यहाँ एक साइड से तो है बट इधर से खुला हुआ है, तो कोई डायरेक्शन में ओवरलैपिंग नहीं हो रही है। तो इस तरह का Aestivation कहलाता है इम्ब्रिकेट Aestivation. लास्ट जो Aestivation है वो है वैक्सिलरी, जो पी में और बीन के फ्लावर्स में देखते हैं। यहाँ पर टोटल जो है वो पांच पेटल्स होते हैं। जैसे यहाँ हम देख रहे हैं टोटल पांच है, एक है उसके अंदर दो लेटरल साइड में प्रेजेंट है, और जो ये दो लेटरल है ये फिर दो स्मॉलेस्ट जो हैं उनको ओवरलैप कर रहे हैं। तो इस तरह का Aestivation कहलाता है वैक्सिलरी Aestivation और पेपिलोनेशियस, ठीक है। तो ये थे चार टाइप के Aestivation. अब नेक्स्ट क्लास में हम जो दो फ्लोरल पार्ट्स बचे हुए हैं एंड्रोशियम और गाइनोशियम, उसके बारे में बात करेंगे।